सवाल भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अंतिम अधिवेशन में बाल गंगाधर तिलक ने भाग लिया था। ए. कलकत्ता सत्र 1906, बी. सूरत सत्र 1907, सी. कलकत्ता सत्र 1917, डी. अमृतसर सत्र 1919। सही उत्तर है डी. अमृतसर सत्र 1919। सवाल निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष सरोजिनी नायडू थी। दो, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले मुस्लिम अध्यक्ष Badruddin Taiyab जी थे। ऊपर दिए गए कथनों में से कौन सा से सही है है? ए. केवल एक, बी. केवल दो, सी. एक और दो दोनों, डी. न तो एक और न ही दो। सही उत्तर है बी. केवल दो। सवाल निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन कलकत्ता में हुआ था। दो, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का दूसरा अधिवेशन Dada Bhai Nauroji की अध्यक्षता में हुआ। तीन, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस और मुस्लिम लीग दोनों ने 1916 में लखनऊ में अपने अधिवेशन आयोजित किए और लखनऊ समझौता संपन्न किया। ऊपर दिए गए कथनों में से कौन सा से सही है है? ए. एक और दो, बी. केवल दो, सी. दो और तीन, डी. केवल तीन। सही उत्तर है सी. दो और तीन। सवाल भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, सरोजिनी नायडू कांग्रेस की अध्यक्ष बनने वाली पहली महिला थी। दो, सी आर दास जब कांग्रेस के अध्यक्ष थे तब वे जेल में थे। तीन, कांग्रेस के अध्यक्ष बनने वाले पहले अंग्रेज एलर ऑक्टेवियन ह्यूम थे। चार, अल्फ्रेड वेब अठारह सौ चौरानवे में कांग्रेस के अध्यक्ष थे। इनमें से कौन से कथन सही हैं? ए. एक और तीन, बी. दो और चार, सी. दो, तीन और चार, डी. एक, दो, तीन और चार।
सही उत्तर है बी दो और चार। सवाल निम्नलिखित में से किसे महात्मा गांधी के साथ सहयोग करने के लिए चुना गया था, जो अमृतसर सत्र 1919 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रस्ताव के अनुसार कांग्रेस के नए संविधान के लेखक थे? एक बी जी तिलक, दो एन सी केलकर, तीन सी आर दास, चार आई बी सेन। नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। कोड ए दो और चार, बी एक और दो, सी तीन और चार, डी एक और तीन। सही उत्तर है ए दो और चार। सवाल भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष बनने वाले व्यक्तियों की सूची नीचे दी गई है। उन्हें कालानुक्रमिक क्रम में व्यवस्थित करें। एक महात्मा गांधी, दो जवाहरलाल नेहरू, तीन वल्लभभाई पटेल, चार श्रीमती सरोजिनी नायडू। सूची के नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर अपने उत्तर का चयन करें। कोड ए एक दो तीन और चार, बी एक तीन चार और दो, सी एक चार दो और तीन, डी चार तीन एक और दो। सही उत्तर है सी वन फोर दो और तीन। सवाल सूची आई को सूची दो से सुमेलित कीजिए और सूचियों के नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। सूची आई अध्यक्ष A Abul Kalam Azad, B Sarojini Naidu, C Motilal Nehru, D doctor Rajendra Prasad. सूची दो वे स्थान जहां भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की बैठकें हुई। एक अमृतसर 1919, दो बॉम्बे 1934, तीन कानपुर 1925, चार Ramgarh 1940। Code A B C D A एक तीन दो चार, बी दो चार तीन एक, सी तीन दो चार एक, डी चार तीन एक दो।
सही उत्तर है डी चार तीन एक दो। सवाल सूची आई को सूची दो से सुमेलित कीजिए और सूचियों के नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। सूची I A doctor M A Ansari, B Purushottam Das Tandon, C Sarojini Naidu, D Subhash Chandra Bose. सूची ई वन हरिपुरा दो, कानपुर तीन, मद्रास चार, Nashik. Code A B C D A एक दो चार तीन, बी दो तीन एक चार, सी तीन चार दो एक, डी चार एक तीन दो। सही उत्तर है सी तीन चार दो एक।